कर्नाटक विधानसभा चुनाव में बीजेपी को मिली करारी हार के बाद मध्य प्रदेश कांग्रेस गदगद नजर आ रही है। वहीं पीसीसीचीफ कमलनाथ ने कहा है कि प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बजरंगबली का आशीर्वाद मिलेगा। कमलनाथ ने कहा, कर्नाटक में भाजपा कांग्रेस की संख्या से आधी सीटें भी नहीं जीत सकी। प्रधानमंत्री ने रोड शो रैली करने के साथ कर्नाटक में चुनाव जीतने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। दक्षिण भारत ने उत्तर भारत को चुनाव परिणाम के साथ रास्ता दिखा दिया है। बता दें कि मध्य प्रदेश में 2018 के विधानसभा चुनाव में कुल 230 सीटें में से 114 सीटों के साथ कांग्रेस सबसे बड़े दल के रूप में सामने आई थी, जबकि भाजपा ने 109 सीटों पर जीत हासिल की थी। कांग्रेस ने कमलनाथ के नेतृत्व में गठबंधन की सरकार बनाई, लेकिन मार्च 2020 में ज्योतिरादित्य सिंधिया के कई समर्थकों ने भाजपा ज्वाइन कर ली, जिसके कारण कांग्रेस की सरकार गिर गई और शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में भाजपा की सरकार बनी।